Good morning students, how are you. इससे प्रीवियस लेक्चर में हमने R.S Aggarwal में टॉपिक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में एक्सरसाइज सिक्स बी में क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स तक कंप्लीट कर लिया था। आज उसी के आगे से हम क्वेश्चन को देखेंगे, that is from question number thirty seven. So now let us start students. Let me read the question for you first. The mid points of the sides B C, C A and A B of a triangle are, D के कोऑर्डिनेट्स हैं थ्री कॉमा फोर, ई के कोऑर्डिनेट्स हैं एट कॉमा नाइन एंड एफ के कोऑर्डिनेट्स हैं six comma seven respectively. Find the coordinates of the vertices of the triangle. तो पहले एक छोटा सा फिगर ड्रॉ कर लें, रफ फिगर। ये मेरा एक्स वन वाई वन है, ये मेरा एक्स टू वाई टू है, क्योंकि मुझे वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट्स नहीं पता है। और ये मेरा है x three comma y three, ठीक है। ये मेरा ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है और ये सी पॉइंट है। देखें बी सी का मिड पॉइंट है डी, सी ए का मिड पॉइंट है ई और ए बी का मिड पॉइंट है एफ। देखिए एफ के कोऑर्डिनेट्स हैं सिक्स कॉमा सेवन, ये एफ पॉइंट है। डी के कोऑर्डिनेट्स थ्री कॉमा फोर और ई के कोऑर्डिनेट्स हैं एट कॉमा नाइन। इतनी चीज़ें मुझे दी हैं। तो जैसा कि इसमें मिड पॉइंट दिया हुआ है तो हम मिड पॉइंट का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो mid point of A B, mid point of A B, देखिए ये क्या हो जाएगा, X one plus X two upon two, X one plus X two upon two, ये मेरा हो जाएगा सिक्स, ठीक है, comma Y one plus Y two upon two, ये मेरा हो जाएगा सेवन। वैल्यू निकाल लें, X one plus X two, two into six cross multiply, तो यहाँ से देखेंगे X one plus X two is equal to twelve, पहला equation. Y one plus Y two, Seven into two is fourteen, दूसरा इक्वेशन। अब आते हैं mid point of B C, mid point of B C ये मेरा क्या हो जाएगा, ध्यान से देखें, X two plus X three, X two plus X three upon two, ये मेरा हो जाएगा थ्री, और Y two plus Y three upon two, Y two plus Y three upon two, ये मेरा हो जाएगा फोर। देखिए X, X two plus X three, two into three six, third equation, Y two plus Y three, two into four is eight, equation number four. ठीक है, अब यहाँ से देखेंगे mid point of A C, mid point of A C क्या हो जाएगा, देखिए तो देखिए X one plus X three upon two is equal to eight, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए ये हो जाएगा मेरा X one plus X three, two into eight cross multiply, ये मेरा हो जाएगा sixteen, equation number five. Similarly Y के लिए देखेंगे तो देखिए मेरा क्या हो जाएगा, Y one plus Y three upon two is equal to nine. यहाँ से देखेंगे तो क्या मिल जाएगा, देखिए Y one plus Y three, two into nine cross multiply ये एटीन। देखेंगे ऑल ओवर मेरी अभी सिक्स इक्वेशन आ, आ चुकी है स्टूडेंट्स। ये देखने में तो सिक्स इक्वेशंस लग रहा है, लेकिन बहुत ही ईजिली ये सॉल्व हो जाता है। देखिए कैसे, पहले हम X one, X two, X three की वैल्यू निकालेंगे, उसके बाद Y one, Y two, Y three की वैल्यू निकालेंगे। ठीक है, देखिए मुझे दिया है X one plus X two is equal to twelve, ठीक है, और फिर मुझे दिया है X two plus X three यानी X three plus X two, ये मुझे दिया है सिक्स। सब्ट्रैक्ट कर दें, साइन चेंज हो जाएगा। तो देखिए मुझे मिला क्या है, X one minus X three is equal to six. ठीक है, एक तो मुझे ये चीज़ मिल गई। अच्छा, दूसरी चीज़ ये देखिए मुझे एक्स वन एक्स थ्री की वैल्यू सिक्सटीन दिया है, तो यहाँ पे देखें क्या है, X one minus x three is equal to six, एक तो ये दे रखा है, दूसरा दे रखा है x one plus x three is equal to sixteen. Add कर लें, ठीक है, ऐड करेंगे कोई साइन चेंज नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे हमने सब्ट्रैक्ट किया है इसलिए साइन चेंज हुआ है, ऐड पे कोई साइन चेंज नहीं होगा। देखिए two x one is equal to ये मेरा हो गया ट्वेंटी टू, ठीक है। देखिए एक्स वन की वैल्यू क्या हो गई, ट्वेंटी टू अपॉन टू, कितना आ गया, इलेवन आ गया, ठीक है। तो ये इलेवन आ गया है। अब हम एक्स टू की वैल्यू निकालते हैं। देखिए कैसे निकाल सकते हैं, बहुत easy. X one plus x two is equal to twelve, इसी में वैल्यू पुट कर देंगे। X one plus x two is equal to twelve, put कर दीजिए। एक्स वन की वैल्यू इलेवन है, eleven plus x two is equal to twelve. देखिए एक्स टू की वैल्यू क्या आ गई, ट्वेल्व माइनस इलेवन। तो यहाँ से हमने देखा कि मेरी एक्स टू की वैल्यू क्या हो गई, वन, ठीक। अब हम एक्स थ्री भी निकाल सकते हैं। देखिए कैसे, यहाँ पे x two plus x three is equal to six दिया हुआ है in equation three, x two plus x three is equal to six, put कर देंगे वैल्यू। एक्स टू की वैल्यू वन है, one plus x three is equal to six, x three की वैल्यू क्या हो जाएगी, six minus one, x three is equal to five. तो मुझे एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री की वैल्यू मिल गई है, ठीक है स्टूडेंट्स। एक बार फिर से देख लें, एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री की वैल्यू मिल गई है। अब मुझे वाई कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं। आइए चलिए देखते हैं कैसे निकाल सकते हैं। इसके लिए पहले हमने क्या-क्या इक्वेशन बनाई थी उसको नोट कर लेते हैं। देखिए हमने क्या-क्या इक्वेशन बनाई थी, देखिए हमने बनाई थी y one plus y two is equal to fourteen, ये मेरा था इक्वेशन नंबर सेकेंड। फिर इक्वेशन हमने बनाई थी y two plus y three is equal to eight, y two plus y three is equal to eight, ठीक है ना। ये हमारी इक्वेशन थी फोर। इसके बाद हमने जो इक्वेशन बनाई थी ये थी y one plus y three is equal to eighteen, ये मेरा था इक्वेशन नंबर सिक्स, ठीक है ना। देखिए तो हम <clears throat> देखिए या सेकंड या फोर को सॉल्व कर लें या सेकेंड या सिक्स को, किसी की भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए तो हम देखिए सेकंड और सिक्स को ही सॉल्व कर लें, सेकंड एंड सिक्स, इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो हमको क्या मिलेगा। देखिए क्या लिखा हुआ है, y one plus y two is equal to fourteen, फिर क्या दिया है y one plus y three is equal to eighteen, subtract कर देंगे, सब्ट्रैक्ट क्या होगा, साइन चेंज हो जाएगा। देखिए ये साइन चेंज होगा, ये होगा, ये होगा, कट जाएगा। देखिए क्या मिल जाएगा, y two minus y three is equal to ये मेरा मिल जाएगा माइनस फोर, ठीक है। देखिए ये मेरा आ गया, मुझे क्या मिला y two minus y three is equal to minus four, ठीक है। फिर मुझे इक्वेशन फोर दिया है y two plus y three, y two plus y three is equal to eight. अब इसे मैं ऐड कर लूँगा, ये part cancel, two y two is equal to four, तो y two is equal to four upon two, two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। तो यहाँ से हमने देखा कि वाई टू की वैल्यू आ गई टू, वाई टू की जो वैल्यू आ गई टू। अब देखिए अब मुझे निकालना है वाई वन और वाई थ्री, इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, y one plus y two is equal to fourteen ये दिया हुआ है, वाई टू की वैल्यू टू है, टू यहाँ पे पुट कर देंगे, y one plus two is equal to fourteen, तो वाई वन इज इक्वल हो जाएगा फोर्टीन, ये प्लस टू इधर आएगा माइनस टू हो जाएगा, y one is equal to twelve, ठीक है ना। वाई वन की वैल्यू ट्वेल्व आ गई। अब एक लास्ट मुझे निकालना है वाई थ्री, देखिए किसी में भी पुट कर दें, सपोज कर लिए अगर इसमें पुट कर देते हैं तो मैं इक्वेशन नंबर फोर में, तो मेरा क्या हो जाएगा y two plus y three is equal to eight, ठीक है ना। वाई टू की वैल्यू टू है, two plus y three is equal to eight, y three की वैल्यू हो जाएगी एट माइनस टू, तो वाई थ्री की वैल्यू क्या आ गई सिक्स, ठीक है ना। अब देखिए हमने जो कोऑर्डिनेट्स वर्टेक्स के सपोज किए थे x one comma y one, x two comma y two, ठीक है, and x three comma y three, यही हमने कोऑर्डिनेट्स सपोज किए थे। देखिए एक्स वन और वाई वन की वैल्यू क्या है, देखिए <clears throat> मेरा एक्स वन है मेरा इलेवन, तो ये हो जाएगा इलेवन कॉमा और वाई वन है ट्वेल्व, तो ये हो गया है एक्स टू, देखिए एक्स टू की वैल्यू है वन, वाई टू की वैल्यू है two, one comma two and X three Y three क्या है देखिए, एक्स थ्री की वैल्यू हमने निकाली है फाइव, ठीक है ना, और वाई थ्री की वैल्यू निकाली है सिक्स। तो ये मेरे कंप्लीट कोऑर्डिनेट्स आ गए। ध्यान दें फिगर में हमने जो इसका फिगर ड्रॉ किया था कुछ इस टाइप से था, ठीक है ना, ए बी सी। तो अब देखें यहाँ के कोऑर्डिनेट्स मेरे आ गए इलेवन कॉमा ट्वेल्व, बी क्या आ गए वन कॉमा टू और सी क्या आ गए फाइव कॉमा एट। तो ये मेरे कंप्लीट सेट ऑफ कोऑर्डिनेट्स आ गए हैं, ठीक है। किस तरह मिड पॉइंट से हमने वर्टेक्स से कोऑर्डिनेट्स को कैलकुलेट कर लिया है, ठीक है। तो these questions, questions are all for today. I hope that you all have understood. If there is any query regarding to, uh, this problem, you can mention it in the comment box. Comment box. Your all the queries will be resolved as soon as possible. Till then, all the students, thank you and have a nice time.